दम है तो तू अब मुझे रोक के दिखा।
दोस्तों बात करेंगे Salman Khan की फिल्म tiger 3 के बारे में। सबसे पहले तो दोस्तों आपको बता दें कि tiger 3 फिल्म की shooting जो है वो अब लगभग कंप्लीट हो चुकी है, यानी कि जो बाहर की यानी कि आउटडोर की shooting वगैरह थी ये सारी की सारी चीज़ें कंप्लीट हो चुकी हैं और जो अंदर की थोड़ी बहुत इंडोर shooting वगैरह है, एडिटिंग वगैरह है, ये सारी चीज़ें अभी बची हैं। तो ये तो जाहिर सी बात है ये सारी चीज़ें फटाफट कर दी जाएंगी। वैसे दोस्तों आपको बता दें कि नोएडा से tiger 3 फिल्म की shooting स्टार्ट हुई थी और लास्ट में जाकर दिल्ली में इसकी shooting कंप्लीट की गई। आपको बताते चले दोस्तों कि हाल फिलहाल कल ही जो है Salman Khan वापस लौटे हैं फिल्म की shooting को कंप्लीट करके और एयरपोर्ट पे उनको स्पॉट भी किया गया था। और साथ ही साथ आपको बता दें कि इस फिल्म के अंदर दोस्तों Salman Khan के अलावा Katrina Kaif भी होने वाली हैं और emraan hasmi भी होने वाले हैं। वैसे तो दोस्तों इस फिल्म के जो प्रोड्यूसर है कंपनी यशराज फिल्म्स, उसने emraan Khan को छुपाने की बहुत ही ज़्यादा कोशिश की कि सभी को पता ना चले कि इस फिल्म के अंदर emraan hasmi है, लेकिन जाहिर सी बात है पब्लिक को तो सब पता चल ही जाता है। वैसे अभी तक ये डिटेल आउट नहीं हो पाई है दोस्तों कि आखिरकार emraan hasmi का क्या किरदार होने वाला है फिल्म के अंदर, कैसा सीन होगा उनके, मतलब फाइट सीन होगा या फिर वो कोई सपोर्ट में किरदार निभा रहे हैं, ये सारी चीज़ों की अभी तक डिटेल तो नहीं आई है। लेकिन उम्मीद करते हैं कि Salman Khan के अपोजिट ही emraan hasmi रहेंगे फिल्म के अंदर, तभी तो टक्कर देखने में मजा आएगा। वैसे भी emraan hasmi जबरदस्त बॉडी बना रहे हैं Salman Khan को टक्कर देने के लिए। तो दोस्तों अभी तक फिल्म की अनाउंसमेंट वगैरह तो नहीं हुई है कि ट्रेलर कब आएगा, टीजर कब आएगा, लेकिन जैसे ही कुछ नई चीजें आउट होती हैं तो सबसे पहले दोस्तों हम आपको अपडेट देंगे। तो आप लोग कितना ज्यादा इंतजार कर रहे हैं tiger 3 का, कमेंट में लिख के बताएं जरूर। सब्सक्राइब कर दोस्तों चैनल को ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट ऐसे ही मिलती रहे सबसे पहले। धन्यवाद।